क्या आप जानते हैं कि आप सर्दी में भी गर्मी का एहसास कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, ये किसी वूलन वियर की या फिर ठंड के कपड़े की बात नहीं है। ये एक ऐसी डाइट की बात हम आज कर रहे हैं जो आपको सर्दी में गर्मी का एहसास दिलाने के साथ-साथ शरीर में ठंड से लड़ने के रोग प्रतिरोधक क्षमता को पूरा करने के साथ-साथ मिनरल्स और विटामिन को पूरा करने के साथ-साथ शरीर को चुस्त और दुरुस्त रखने के साथ-साथ सर्दी का हर एक वो काम शरीर के लिए करता है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस रेसिपी में हम छुआरे का और बादाम का इस्तेमाल करने वाले हैं। दोस्तों, सर्दी में छुआरे के मैं आपको जितने फ़ायदे बताऊं उतने ही कम होंगे। सर्दी जुकाम को दूर भगाने के लिए, घावों को भरने के लिए, दांतों को मजबूत करने के लिए, कब्जी को दूर करने के लिए, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए छुआरे अगर आप ले लेंगे तो दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा तंदुरुस्ती महसूस होगी। एनर्जी का बहुत ही बड़ा स्रोत है छुआरे, क्योंकि इसमें इतने ज़्यादा मिनरल्स, विटामिन्स और पोटेशियम पाया जाता है जो हमारे शरीर को बहुत ही ज़्यादा चुस्ती और दुरुस्ती देता है। साथ ही में दोस्तों आज हम इस रेसिपी में क्या कर रहे हैं, इन छुआरों को थोड़े से दूध में कुछ सौंफ के साथ, थोड़े से दूध के साथ बॉयल कर रहे हैं। आपको तब तक इसको बॉयल करना है सौंफ मिला के जब तक ये छुआरा थोड़ा सा पक ना जाए, फूलने ना लगे। इसको आपको पानी में नहीं, दूध में ही पकाना है ताकि इसमें कैल्शियम की भी स्रोत आ सके और ये आपके लिए हेल्दी भी हो सके। साथ ही में दोस्तों इसमें हमने कुछ बादाम डाले हैं और बादाम के कितने ही गुण बताऊं वो आप सभी जानते हैं और जो मैं बताऊंगा वो कम ही होंगे। ये सारी चीज़ें शरीर को बहुत ही ज़्यादा चुस्ती देती हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा कि हमने सौंफ क्यों डाला है। दोस्तों छुआरे होते हैं गर्म, पेट को ठंडा रखने के लिए, पेट में कोई कब्जी ना बने, छुआरे मदद करता है सौंफ के साथ मिलके पेट को, तहसील तो गर्म है लेकिन पेट को ठंडक देगा। साथ ही में दोस्तों आपको ये बहुत सारी चीज़ों में और मदद करता है।
ये दोस्तों सौंफ जो है।
वो सर्दी में मुंह को फ्रेश रखता है, गंदी बदबू को दूर रखता है, वजन घटाने में सक्रिय है या फिर मैं कहूँ वेट मैनेजमेंट में बहुत सक्रिय है। साथ ही में इसके ढेर सारे फायदे अन्य भी पाए जाते हैं। आज मैं इसमें सौंफ भी थोड़ी सी मिलाऊंगा और सौंफ के फ़ायदे भी मैं आपको बता दूं। सर्दी में सौंफ के कुछ अलग ही प्रकार के फ़ायदे होते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे तत्व हैं जो अनिद्रा को दूर करते हैं, सिर दर्द में हमें बचाव देते हैं, पाचन तंत्र को हमारे बहुत ही ज़्यादा सतर्क और बढ़िया रखते हैं, चेहरे को चमकाने की क्षमता रखते हैं। केसर के दोस्तों हमेशा आपने सुने होंगे बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं, तो केसर आज हम इसमें मिलाएंगे आगे। लेकिन सबसे पहले हमने क्या करा, सौंफ, बादाम और इस छुआरे को अच्छे से बॉयल कर लिया, नरम कर लिया और अब इसे हमें काट लेना है।
काट के हमें इसमें से गिट्टक निकाल लेनी है। अब आपके मन में ये विचार आ रहा होगा कि गिट्टक पहले क्यों नहीं निकाली, दूध में बॉयल करने के बाद ही गिट्टक क्यों निकाली है। दोस्तों वो इसीलिए क्योंकि पहले ये बहुत सख्त थे और अब ये बहुत नरम हो गए हैं, इसमें फुलावट आ चुकी है और ये दूध में अब पक चुके हैं। तो बस इसलिए अब हमने सारे के सारे एक एक करके देख सकते हैं, हमने झटपट से सबकी बीज निकाल दिए हैं। और थोड़ा आप अपने बादामों को भी दूध में पकाने के बाद छील लीजिए, इनके छिलके निकाल लीजिए। ये अब हमें कैसे लेना है, इसका क्या करना है, सर्दी में क्यों इतना उपयोगी है, मैं आपको बताता हूँ। सर्दी में ना दोस्तों हमें चुस्ती सफूर्ती चाहिए होती है, शरीर में आलस आता है, कंबल से निकलने का मन नहीं करता, ऐसा लगता है कि यार दिन इतना छोटा क्यों है, क्योंकि आलस हमारे को कुछ कामों में रोक देती है। लेकिन जब आपको ऐसा लग रहा हो तो ये चुस्ती और सुफूर्ति की डोज जो हमने हमारे लिए हम लेते हैं, हमने कहा क्यों ना आपके साथ शेयर कर दी जाए। इस सारे मिश्रण का हमने गिटक निकाली है छुआरों में से और छिलका निकाल लिया बादाम से, इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। और अब जब भी मैं डेली दूध पीऊँगा कुछ दिन के लिए, मैं इसका इस्तेमाल करूँगा। जैसे मैंने आपको बताया केसर के भी कुछ फ़ायदे बताए, हल्का केसर डाल रहा हूँ मैं। अब इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर रहा हूँ और अब इस पेस्ट को मैं जब भी रात में दूध पीता हूँ एक चम्मच एक गिलास में डाल देता हूँ और बस मुझे दिन भर के मिनरल्स और विटामिन्स का ऐसे लगता है कि स्तोत्र में कुछ इजाफा हुआ है, कुछ मिनरल्स विटामिन्स मुझे अच्छे से मिल गए हैं। बस इसको आप अच्छा बॉयल दिला दीजिए, एक चम्मच चीनी डाल दीजिए थोड़ा मीठा पीने का और ज़्यादा मन हो, और हल्की सी अगर चाहे तो हल्दी डाल दीजिए। हल्दी आपको पता है दोस्तों कितने फ़ायदे बताऊं हल्दी के, उतने ही कम होंगे। हल्दी एक बहुत ही अच्छा नेचुरल शरीर को हीलिंग के लिए काम देता है, एक नेचुरल एंटीबायोटिक है, भगवान की देन है, अच्छी देन है, अच्छी चीज़ है। इसको साथ में लेके ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही बढ़िया नेचर की जो देन हल्दी के साथ ये दूध बना के पी लेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। कैसा लगा ये ठंड का सुपर हिट डोज मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं इसको फटाफट से जो बची हुई सामग्री है इसको डब्बी में डाल के पैक करके कुछ दिन के लिए रख लूँगा और जब भी दूध तैयार करूँगा उसमें पी लूँगा। आप ये हेल्दी और हेल्पफुल वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि सभी को मदद मिल सके ये अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की। मैं।